Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे regarding XRP, one of the crypto in the cryptocurrency market, जिसका काफी लोगों का मानना है कि एक नया ऑल टाइम हाई बना सकता है in the upcoming bull season. क्या सारी चीजें हैं, क्या हमारे टारगेट्स हैं, क्या वो रिवाइज हुए, क्या चीजें यहाँ पे हम लोगों ने देखनी पड़ेगी। Price Prediction के बारे में जैसे हम लोग बात करते हैं कि हम लोगों ने यहाँ पे मार्केट कैप जरूर देखना पड़ता है, उसी के साथ साथ यहाँ पे हम बात करें डोमिनेंस फैक्टर की, जिसको हम मार्केट शेयर भी बोल सकते हैं, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। बात यहाँ पे ये भी करेंगे कि क्या न्यूज़ निकल के XRP की जो है वो सामने आ रही है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। From the start of 2023 कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग काफ़ी बुलिश थे रिगार्डिंग XRP, जहां पे XRP ने ऑन थर्टीन्थ ऑफ जुलाई 2023 एक लॉ सूट जो बहुत टाइम से चलता आ रहा था Ripple के फेवर में वो गया। एंड यहाँ पे आज के टाइम में काफ़ी लोग इन्वेस्टेड भी हैं in XRP, looking into a new all time high जो XRP बना सकता है। बट क्या क्या फैक्टर्स हैं इन सब चीज़ों के पीछे, क्या चीज़ें हम लोगों ने देखनी पड़ती है जब भी हम लोग यहाँ पे प्राइस प्रेडिक्शंस की बात करते हैं, वो भी डिस्कस करते हैं। चलते हैं एक बार कॉइन गेको ऐप पे मार्केट का हाल देख लेते हैं, देख लेते हैं XRP करंटली क्या कर रहा है, क्या न्यूज़ उसकी निकल के आ रही है, एंड बात करते हैं रिगार्डिंग दी Price Prediction, कैसे हम लोग यहाँ पे एक प्रिडिक्ट कर सकते हैं एक एवरेज प्राइस जो XRP का यहाँ पे पहुंच सकता है। एंड थोड़ा कंजर्वेटिव प्राइस जरूर रखेंगे XRP का, बिकॉज वी आल्सो नो कि काफ़ी टोकन जो है वो अनलॉक भी होते हैं। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन गेको ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up 1%, BTC is up 0.4%, ETH is up 2.1%। बात करें यहाँ पे XRP की, currently it is up 2.8% in the last 24 hours. Current price point की बात करें 61 सेंट्स का ये चल रहा है। Last year till date it is up 34.3%। Market cap ranking की बात करें नंबर फिफ्थ पोजीशन में चल रहा है। The amazing thing about XRP is कि इसकी मार्केट कैप रैंकिंग जो कहीं ना कहीं बताता है कि इसका डोमिनेंस फैक्टर जो है in the cryptocurrency market वो कभी भी ज़्यादा डिक्लाइन नहीं हुआ। जहां पे हम बात करते हैं प्रीवियस Bull Season की भी या उससे पहले की भी, XRP was always in the top 10 and ये काफ़ी अच्छी बात है जहां तक हम लोग बात करते हैं XRP को लेके। जहां पे हम लोग बात करते हैं डोमिनेंस लेवल की या मार्केट शेयर की जो XRP लेता है generally in the bull market, that is somewhere रफली अबाउट 17 टू 18%। एंड ये फैक्टर जो है वो बहुत काम आने वाला है आगे, जहां पे हम लोग कैलकुलेट करेंगे कि XRP का प्राइस कहां तक जा सकता है। बात करें the entire cryptocurrency market की सबसे पहले तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि नेक्स्ट बुल रन में कहीं ना कहीं पूरा मार्केट कैप जो crypto मार्केट का है that will touch somewhere around 10 trillion dollars, which is a very big number अगर हम लोग इसको कंपेयर करें with the previous bull season. Previous bull season में the entire crypto market was somewhere around 3 trillion dollars. आज के टाइम में हम लोग 1 ट्रिलियन डॉलर्स के ऊपर बैठे हैं ऑलरेडी। यहां से बताया जा रहा है कि 10 ट्रिलियन डॉलर्स तक पूरा का पूरा मार्केट कैप जो है वो जा सकता है। उनके फैक्टर्स भी हम लोगों ने आपसे डिस्कस करें।
जहां पे हमने बात करी बिटकॉइन ईटीएफ्स की, उसी के साथ साथ हम सब जानते हैं कि कैसे एक फोमो मूड जो है वो एक रिटेल इन्वेस्टर के माइंड में आता है। साथ ही साथ many people start buying cryptos, बड़े इंस्टीट्यूट जो हैं, बड़ी वेल्स जो हैं, वो भी यहाँ पे एक्यूमुलेट करते हुए चल रहे हैं। So all these kept in mind, कहीं ना कहीं यस एक पॉसिबिलिटी जरूर रखती है कि crypto मार्केट जो है वो seven to ten trillion dollars तक यहाँ पे पहुंच सकती है। जस्ट इन केस अगर यहाँ पे टेन ट्रिलियन डॉलर्स तक एंटायर crypto मार्केट पहुंचती है, तब XRP का क्या होगा? सबसे पहले प्राइस की ही बात कर लेते हैं, because that is one thing जो सब लोग जानना चाहते हैं। बात यहाँ पे करें प्रीवियसली XRP की, जब इसने अपना प्रीवियस ऑल टाइम हाई बनाया था एंड उसके बाद भी यहाँ पे डोमिनेंस फैक्टर काफी ऊपर था, मार्केट शेयर जो है वो काफी अच्छा था XRP का, 17 टू 18% के आसपास, जहां पे उतने ज्यादा क्रिप्टोज नहीं थे मार्केट में, उतने ज्यादा टोकन्स नहीं थे मार्केट में। आज के टाइम में जहां पे crypto की लिस्ट एक एंडलेस लिस्ट बन चुकी है, काफी नए क्रिप्टोज हैं जो मार्केट में लॉन्च भी हुए हैं साइमल्टेनियसली। एक रिटेल इन्वेस्टर के पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, कौन सा crypto वो परचेज करे, कौन से को वो नेग्लेक्ट करे। बट इसी के साथ साथ अगर हम थोड़ा कंजर्वेटिव परसेंटेज लेते हैं यहाँ पे, ऑल्दो काफ़ी लोगों का ये मानना है कि ये डोमिनेंस फैक्टर जो है वो ऊपर जा सकता है, बट अगर हम यहाँ पे थोड़ा रियलिस्टिक ले, थोड़ा कंजर्वेटिव नंबर भी ले, let's say about ten percent, that means XRP का मार्केट कैप यहाँ पे होगा about one trillion dollar in the next bull market, and वो काफ़ी बड़ा नंबर है जहां तक हम बात करते हैं XRP की। अगर XRP का यहाँ पे मार्केट कैप पहुंचता है to let's say about one trillion dollar, that is ten percent of the entire cryptocurrency market, तो यहाँ पे XRP बहुत इजीली एटीन डॉलर्स तक पहुंच सकता है, and that is one number जिसकी तरफ सब लोगों की नजरें जरूर रहेंगी। बट यहाँ पे अगर उसको भी हम यहाँ पे नेग्लेक्ट करके चले, हम लोग बोलते हैं नहीं यार टेन ट्रिलियन डॉलर्स तक crypto मार्केट नहीं पहुंचेगी, पांच ट्रिलियन डॉलर्स तक जो है वो crypto मार्केट पहुंच सकती है, एग्जैक्टली हाफ। यहाँ पे डोमिनेंस परसेंटेज हमने XRP का ऑलरेडी कम कर दिया, जहां पे 17 टू 18% रहता है वहां पे हम ऑलरेडी 10% लेके चल रहे हैं, तब भी यहाँ पे XRP का price can very easily reach nine dollars. And यहाँ पे हम ना खाली डोमिनेंस की बात कर रहे हैं या मार्केट शेयर की बात कर रहे हैं, यहाँ पे काफी न्यूज, काफी अपडेट्स भी आ रही हैं रिगार्डिंग XRP। एक न्यूज यहाँ पे ये भी चल रही है कि XRP या Ripple यहाँ पे अपना आईपीओ भी निकाल सकता है। यहाँ पे काफी न्यूज, काफी आर्टिकल्स ऐसे भी आ रहे हैं कि Ripple यहाँ पे अपना आईपीओ भी निकाल सकता है, एंड काफी लोगों ने इसके बारे में डिस्कशन भी करा है कैसे यहाँ पे जो अनलॉक्स होते हैं XRP के, वो कहीं ना कहीं कंजर्वेटिव अब ये रख रहे हैं अपने एस्क्रो अकाउंट या किसी भी अकाउंट जहाँ पे वो रखते हैं, वहां पे वो स्लोली एंड स्टेडिली जो है वो अपने XRP रख रहे हैं। All these kept in mind, अगर आईपीओ भी आता है साइमल्टेनियसली एंड जो इनकी पार्टनरशिप ग्रो हो रही है, जैसे कि हमने आपको प्रीवियसली भी काफी बार बताया था, XRP आज के टाइम में अगर हम लोग बात करें is probably one of the crypto जो एक legalise crypto, one of the crypto जिसकी utility जो है वो एक एंडलेस utility है, काफी लोग इसको यूज करेंगे एंड कहीं ना कहीं क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स में XRP सबसे ज्यादा काम आता है।
XRP के यूज केसेस भी हम लोगों को पता है। XRP आज के टाइम में एक लीगलाइज crypto भी हम लोगों को पता है। XRP का यहाँ पे डोमिनेंस फैक्टर या मार्केट शेयर जो है वो इंक्रीज हो सकता है, ये हमारा भी मानना है, ये हम भी सोच रहे हैं। बट उसी के साथ साथ जहाँ पे हम कंजर्वेटिव प्राइस की बात करते हैं, जहाँ पे हम लोग बात करते हैं उस टारगेट की जो बहुत ईजीली कोई भी crypto रीच कर सकता है, that is somewhere around nine dollars. But yes, अगर हम लोग टेक्निकली देखें यहाँ पे eighteen dollars is not out of chart. जहाँ पे अगर टोटल मार्केट कैप जो crypto मार्केट में आता है that comes out to be ten trillion dollars and XRP वहाँ पे टेन परसेंट मार्केट शेयर भी लेता है, तब भी यहाँ पे काफी अच्छे नंबर्स हैं जो XRP में आ सकते हैं, which is somewhere around eighteen dollars. तो ये तो बात हो गई कि XRP कहाँ तक पहुंच सकता है, क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या फैक्टर्स हैं। बट इसी के साथ साथ काफी अमेजिंग न्यूज जो है XRP की ऑफ लेटली सामने भी आ रही है। जैसे कि हमने बात करी रिगार्डिंग दुबई। दुबई एक ऐसी जगह जिसको बोला जाता है safe havens for cryptocurrency, वहां पे XRP अपने फेदर्स जो है और फैला रहा है। एंड वही आर्टिकल आप यहाँ पे साइड में भी पढ़ सकते हो। XRP joins BTC, Ethereum and Litecoin. Ripple CEO hails Dubai's approval. अब यहाँ पे जो न्यूज निकल के सामने आ रही है वो आप साइड में पढ़ भी सकते हो। Ripple gains approval from Dubai Financial Services Authority for use in Dubai International Financial Centre. And ये काफी इंटरेस्टिंग चीज है। एंड यही चीज हमने आपसे शेयर करी थी इन आर टेलीग्राम चैनल, जहां पे हमने आपको बताया था कैसे अथॉरिटीज जो है वो crypto company will be able to incorporate XRP into their services. Ripple announced that it has been directly approved by DFSA. Now, Dubai International Financial Center authorized companies can incorporate XRP into their crypto services. And yes, ये न्यूज़ जो है वो निकल के सामने आ रही है रिगार्डिंग XRP, जो कि देख के काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पे लग रहा है। एक फैक्टर है जो कहीं ना कहीं ज़रूर हेल्प करेगा XRP को टू गेन दी मोमेंटम। हम ये सब लोग जानते हैं कि जहाँ पे हम लोग बात करते हैं crypto मार्केट की, जहाँ पे हम बात करते हैं किसी भी crypto की, वहाँ पे डेवलपमेंट ज़रूरी है, वहाँ पे पार्टनरशिप ज़रूरी है। XRP has been doing it. XRP has been always been in the top ten crypto market. जहाँ पे हम लोग Bull Season में बात करते हैं, यस XRP का प्राइस कभी भी इंक्रीज नहीं हुआ, बट उसी के साथ साथ XRP में कभी भी वो पोजीशन नहीं खोई in the cryptocurrency market, जहाँ पे वो आए इन दी टॉप टेन। एंड आज के टाइम में भी अगर हम लोग बात करें, XRP यहाँ पे काफ़ी अच्छा मोमेंटम गेन करता हुआ नजर आ रहा है। 61 सेंट का चल रहा है, काफ़ी लोगों ने इसको 25 सेंट्स में भी परचेज करा था। अगर हम बात करें उन होल्डर्स की जो XRP आर्मी बोली जाती है, उन्होंने बहुत टाइम पहले से यहाँ पे XRP को एक्यूमुलेट करना शुरू करा था। जब बिटकॉइन का पहला पीक आया था, जब बिटकॉइन ने यहाँ पे 6 लाख रुपीस इंडियन रुपीस की हम लोग बात करें, वहां पे टच करा था, they were looking an alternative option. उनके पास ऑप्शन उस टाइम में लिमिटेड थे, जहां पे इथीरियम था, जहां पे XRP था। XRP की तरफ तब से लोग देख रहे हैं। यस, उस टाइम XRP की जगह वहां पे उसको Ripple जरूर बोला जाता था। आज के टाइम में अगर हम लोग बात करें, XRP is poised to enter into the bull season with lot of things in its hand.
अब यहाँ पे XRP का प्राइस कितना जाता है, फाइनली कहाँ तक पहुंचता है, XRP मार्केट कैप में कितना रैंक गेन करता है, क्या वो इथीरियम के पास आ सकता है या इथीरियम को टेक ओवर कर सकता है। काफ़ी अलग अलग नैरेटिव भी आपको सुनाई देंगे, बट इवेंचुअली आप लोगों ने अपनी सुननी है। आप लोगों को जो भी लगता है उसी में स्टिक रहना है and according to your targets you will have to see कि XRP क्या एक अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है या नहीं। हम लोग यहाँ पे आके बात जरूर करते हैं रिगार्डिंग डिफरेंट cryptos, क्या हमारा टेक है ऑन those cryptos, बट उसी के साथ साथ आपका पॉइंट ऑफ व्यू भी हमारे लिए जानना जरूरी है। नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आप लोगों के पास XRP है, क्या आप टारगेट्स लेके चल रहे हो फॉर XRP, कहाँ तक आप जाते हुए देख सकते हो XRP को, can it do a probably a thirty eight x या it can do a twenty x, जो भी आपके टारगेट्स हैं नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद दैट सेड गाइस, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.